हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? यहाँ पे सब्ज़ी की तैयारी मैंने शुरू कर दी है और सब्ज़ी मैं बना रही थी आलू शिमला मिर्च की और समय हो चुका है अब शाम के साढ़े पाँच बजे। तो वैसे तो बहुत टाइम है, अभी तो दोपहर ही लग रही है बाहर जाके देखे तो, लेकिन बच्चे गए पार्क में सब और फिर वही था कि बस कुछ काम ही नहीं है तो फिर यही है सही, क्योंकि जो अपना काम होता है हम वही पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो इस टाइम हर घर में वैसे तो होता है कहीं कहीं कि झाड़ू वगैरह वगैरह शाम को भी लगाते हैं, लेकिन हम, मैं जब से आई हूँ मैं तब से देख रही हूँ कि हमारे घर शाम को झाड़ू नहीं लगाते। तो जहाँ लगाते हैं वहाँ ये है कि इस टाइम झाड़ू वगैरह लगाने लग जाए वो या और कुछ काम करो। तो बाकी का जो सामान सेट करने का काम होता है इधर उधर जो दिन में बिखर ही जाता है, क्योंकि बच्चे घर पे रहते हैं तो ये काम होना ही था। तो वो सब सेट करने के बाद फिर यही बचता है कि अपने सब्जी रोटियों की ताकि की शाम की तैयारी करें। और हाँ, अगर पार्क चले जाओ तो फिर शाम होनी ही होनी है, क्योंकि सात बजे के आसपास ही फिर बच्चे वहाँ से वापस आते हैं। तो बच्चे गए और साथ में उनकी दादी गई, तो मैं फिर यहाँ पे बैठ गई थी अपनी सब्ज़ी काटने के लिए। सब्ज़ी वगैरह काट के मैं रख दूँगी, बनाएगी निशु आके। और देखिए सब्ज़ी काटते वक्त देख शिमला मिर्च बड़ी अच्छी है ये वैसे तो, और अंदर इसके एक भी बीज नहीं है, जैसे बीज का वो होता है ना छोटा सा इसके अंदर, और इसके अंदर एक और छोटी सी शिमला मिर्च <laughs> शुरू हो चुकी है। ये देखिए एक भी बीज नहीं है इसके अंदर, पता नहीं कैसी अजीबोगरीब सब्जी आ रही है। कुछ दिन पहले मैं मटर छील रही थी तो मटर के अंदर भी अंकुरित मटर निकले, जो जैसे ही मैंने मटर को खोला तो उसके अंदर से हर दाने के के ऊपर अंकुरित फूटा हुआ था। और वैसे ही आज इसके अंदर बीज तो नहीं है, लेकिन छोटी सी एक और बिल्कुल छुटकू सी शिमला मिर्च शुरू हो चुकी है इसके अंदर से फूटने। तो पता नहीं सब कुछ चमत्कारी होता जा रहा है वैसे तो।
दिखाती हूँ आपको ये। इसको बोलते हैं ओले, जो ग्रीन जो चने होते थे, जो टाट एक बार मैंने आपको दिखाई हुई थी व्लॉग में, तो जो पक जाते हैं तो उसको भून के और उनके ये बनाए जाते हैं ओले। और ये मैं दिखाती हूँ आपको निकाल के, और खाने में बड़े टेस्टी होते हैं। ये देखिए, देखिए इस तरह से, यानी कि चने चने ही समझो,
और यहाँ पे फिर माँ ने कुछ जो चने रखे थे वो भूनने थे, उनके ओले बनाए थे, तो मैं वो खाने लग गई थी।
छीलते रहे, खाते रहे, आप तो होते हैं पर ये भी बड़े होते हैं टेस्ट।
और कुछ काटे थे प्याज, तो बस प्याज काटने के बाद तो बुरा हाल हो ही जाता है। वैसे घर पे अगर नीसू होती है तो नीसू ही काटती है, मैं नहीं काटती।
और फिर नीशु अभी आई नहीं थी, क्योंकि वही है कि जाते हैं तो बच्चे फिर खेलने लग ही जाते हैं। तो फिर मैंने यहाँ पे सब्ज़ी की तैयारी शुरू कर दी थी, क्योंकि वही होता है अगर मैं सब्ज़ी बना लेती हूँ तो रोटियाँ फिर नीशु बना लेगी आराम से। और उसको कुछ आजकल थोड़ा सा चाव भी चढ़ा रोटियाँ बनाने का, और बड़ी अच्छी बनाती है, बिल्कुल पतली पतली, और गोल तो उसे नहीं होती, गोल उसे क्या, गोल तो मेरे से ही नहीं होती है, लेकिन हाँ अच्छी रोटी बनाती है। तो यहाँ पे तब तक मैंने सब्ज़ी छोंकने की तैयारी कर ली थी। मैंने चढ़ा दी थी यहाँ पे कढ़ाई, उसके अंदर घी डाल के डाल दिए थे प्याज, और प्याज हल्के से ब्राउन होने के बाद डाल दिए टमाटर, और टमाटर सॉफ्ट होने के बाद उसके अंदर अपने बेसिक से मसाले, और फिर जब मसालों ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया था, फिर इसके अंदर मैंने डाल दी थी सब्ज़ी, यानी कि आलू और शिमला मिर्च। अगर थोड़ी बहुत अगर शिमला मिर्च को थोड़ा क्रंची रखना हो तो उसको थोड़ी सी डेढ़ दो मिनट के बाद डाल सकते हो, लेकिन मैं साथ ही डाल देती हूँ, क्योंकि शिमला मिर्च ज़्यादातर हमारे बच्चों को पसंद ही नहीं है। तो अच्छी सी मैश हो जाती है तो फिर खा लेते हैं उसको। और सब्ज़ी छोंकने के बाद फिर यहाँ पे मैंने निकाल लिया था अपने दूध का पतीला, क्योंकि यही भी, ये भी एक काम ही होता है, और ये काम मुझे थोड़ा सा सूट भी नहीं होता और मुझे थोड़ा सा ये पसंद भी नहीं है करना, इसकी मलाई वगैरह निकालना। और जिस दिन इसको मतलब ये पूरा हो जाए जो ये मेरा बर्तन है ये, तो इसको जामन लगा के रख देते हैं, और सुबह बिलोने का काम होता है तो ये भी थोड़ा डिफ़िकल्ट ही होता है मेरे लिए। तो तो इसको निकाल दूँगी मैं एक पतीले में, और इसको हल्का सा गर्म करके और फिर इसके अंदर मैं डाल दूँगी जामुन। और ये क्लिप है मेरे अगले दिन की, अगले दिन समय हो चुका है साढ़े तीन बजे का। और ये देखिए कटोरी है ये पीतल की। और सुबह मैंने कपड़े धोए थे और फिर मैं लग गई थी यहाँ पे नीशू के साथ इस काम को उसकी हेल्प करने के लिए। तो यहाँ पे दो कटोरियाँ पीतल की हैं और यही थाली है एक पीतल की, तो इसको डेकोरेट करने में लगी हुई थी। तो एक बार मार्केट चले गए इसके लिए सामान वगैरह लेके आना, और फिर इसको डेकोरेट किया। पूरे दिन आज इसी पे लगी रही थी। देखिए अच्छे लगते हैं अगर बच्चे खाली हो, कुछ काम ही नहीं है तो बैठ के कुछ ना कुछ तो करते ही रहते हैं डीआईवाई। और इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती रहती है, पूजा हो, कोई त्यौहार हो, या कोई फिर व्रत वगैरह हो, शादी हो, कुछ भी हो। तो ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है रखी हुई भी। और साथ साथ में मैंने उठा के ले आई थी अपने कपड़े, क्योंकि कपड़े भी मेरे सूख चुके हैं। तो यहाँ पे लगा ली थी मैंने प्रेस। और
हेलो एवरीवन, तो ये क्लिप है अगले दिन की, और समय हो चुका है शाम के चार बज चुके हैं। सुबह धोए थे कपड़े, और उसके बाद अब आपको दिखाई थी मैंने जो थाली और कटोरी, उनको लगी हुई थी निशु डेकोरेट किए करने में, और मैं उसके साथ में थोड़ी बहुत उसकी हेल्प कर रही थी। और एक ये देखिए, इसको खाने से अलावा कोई काम नहीं है, सिर्फ खाना ही खाना इसको। और अब कर रही हूँ मैं प्रेस, और पिंटू की सुन रही थी थोड़ी बहुत झक झक, क्योंकि आज इसकी थी, क्या थी, फेयरवेल पार्टी थी, तो उसके बारे में इसकी एक डेढ़ घंटे तक लगातार इसकी बातें चलती रहेंगी, और सुनूँगी कम और हाँ हाँ करती रहूँगी, बस इसका मैं यही करती हूँ, क्योंकि ये पका लेती है मुझे बिल्कुल।
फेयरवेल पार्टी।
तो मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर के बाद।
और बस यहाँ पे मैं लग गई थी प्रेस करने के लिए। और एक ये काम है जो मुझे पसंद नहीं है बिल्कुल भी, और इतना बोरिंग लगता है। और और काम तो ऐसे हैं कि मैं बोल देती हूँ ये काम निशु कर ले, कर लेती है, लेकिन ये काम ऐसा है कि मुझे ही करना पड़ता है। तो बस अभी मैं यही बात कर रही थी कि कुलदीप ऐसी कोई मशीन नहीं है कि आप प्रेस कर दे, कपड़े डालें और प्रेस होके बाहर आए। और बोला मम्मी सब कुछ आएगा लेकिन <laughs> टाइम लगेगा। तो बस ये काम इतना बोरिंग है, लेकिन करना पड़ता है। इसका ये भी नहीं है कि हाँ चलो इसको छोड़ देते हैं, छोड़ भी नहीं सकते। तो मैं लग गई थी यहाँ पे प्रेस करने, और नीशू लग गई थी यहाँ पे मैंगो शेक बनाने के लिए। मैंगो रखे थे उनके, और मैंगो यही सीज़न के पहली बार हमारे घर आए हैं आज। और ये लेके आई थी निशु की चाची, गांव से आई थी वो, तो सबके लिए मैंगो शेक रेडी। वही है, प्रेस करने बैठी थी तो बैठे बैठाई कुछ हम खाने पीने के लिए मिल जाए तो उसकी बात ही अलग होती है। और फिर मैं मिल रही थी आपको सीधे शाम को सात बजे के करीब। तो यहाँ पे मैंने आटा लगाना शुरू कर दिया था, और बाकी का काम जो चाय वगैरह के बर्तन वगैरह थे वो नीशू ने कर दिए थे थोड़े बहुत। और फिर ये देखिए रात को आज कल हमें धोकना है बासोड़ा, तो उसकी तैयारी यहाँ पे शुरू हो चुकी है। यहाँ पे मोठ, मूंग, बाजरा ये सब चीज़ें भिगो के रख दी थी, और ये सब तैयारी कर दी थी माँ ने, और इसको अंजाम तक पहुँचाना है मुझे सुबह। तो देखिए समय हो चुका है साढ़े दस बजे का। तो बस यहीं पे करती हूँ मैं वीडियो का एंड। कल फिर मिलती हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ।